वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हमें यहाँ पर WWE लो टिकट सेलिंग्स की वजह से अपना एक लाइव इवेंट कैंसिल करते हुए दिखाई दे चुकी है। तो इसको लेकर यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिली है, तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो एक बार फिर से THE FIEND BRAY WYATT को लेकर एक और काफ़ी बड़ी अपडेट है और इस अपडेट को मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो ऑफकोर्स भाई अपडेट समझ के जरूर देख लेना इस वीडियो को। एंड यहाँ THE FIEND को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट है, तो प्लीज़ यार उस अपडेट को जरूर एक बार चेकआउट कर लेना। एंड ऑफकोर्स आप लोग का जो कहना होगा उसके बाद कह देना, ओके, लेकिन ये अपडेट जरूर देख लेना। एंड ऑल्सो Royal RUMBLE को भी लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, Royal RUMBLE 2023 को भी लेकर, तो इस थिंग के ऊपर ही बात करेंगे। And Ronda Rousey versus Liv Morgan के मैच को लेकर यहाँ पर बैटिंग ऑड्स भी देखने को मिल चुके हैं। एंड ऑल्सो और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है, तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। सो यहाँ पर टॉपिक की शुरुआत करते हैं Ronda Rousey और लिव मॉर्गन की तरफ से। सो जैसा कि आप यहाँ पर ये Extreme Rules का पोस्टर देख रहे होंगे, जहाँ पे हमें Ronda Rousey काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड देखने को मिल रही है, यानी कि Ronda Rousey यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है। और ऐसे सुपरस्टार को तब हाईलाइट किया जाता है जब उस सुपरस्टार को वहाँ पर काफ़ी बड़ा मूवमेंट मिलने वाला होता है, तो ऐसे में चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं Ronda Rousey हमें Extreme Rules के अंदर कुछ एक्सट्रीम करते हुए दिखाई दे सकती है। मे भी हो सकता है वो अपनी टाइटल को एक बार फिर से अपने पास लेते हुए दिखाई दे जाए, यानी कि लिव मॉर्गन अपनी टाइटल लूज करते हुए दिखाई दे सकती है। तो ये ओवरऑल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। तो यहाँ पर WWE काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट करते हुए दिखाई दे रही है, वो भी Ronda Rousey को। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है भाई, मैं जरूर जानना चाहूँगा। एंड ऑल्सो अगले अपडेट की बात करें तो ये भी अपडेट हमें Ronda Rousey और लिव मॉर्गन को ही लेकर है। तो यहाँ पर Ronda Rousey और लिव मॉर्गन के मैच को लेकर बैटिंग ऑड्स भी देखने को मिल चुके हैं कि बैटिंग ऑड्स यहाँ पर किसके फेवरेट में है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Ronda Rousey और लिव मॉर्गन के इस मैच के अंदर बैटिंग ऑड्स काफी ज्यादा फेवरेट कर रहे हैं Ronda Rousey को। दैट मीन्स कि यहाँ पर हमें Ronda Rousey जीतने वाली हैं, लिव मॉर्गन हारने वाली है। टाइटल चेंज हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा, लिव मॉर्गन अपनी टाइटल को नहीं बचा पाएंगी। तो ये कुछ हमें यहाँ पर अकॉर्डिंग टू बैटिंग ऑड्स अगर माने तो Ronda Rousey New CHAMPION बनते हुए दिखाई देंगी एंड लिव मॉर्गन हारते हुए दिखाई देंगी। तो इसके ऊपर आपके क्या ओपिनियंस है, क्या रिएक्शंस है, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। सो, अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि Royal RUMBLE 2023 के विनर्स को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पर हमें Royal RUMBLE 2023 के विनर्स को लेकर लेटेस्ट बैटिंग ऑड्स भी देखने को मिल चुके हैं। यहाँ पर टॉप पर कौन है, टॉप फाइव सारे सुपरस्टार्स के बारे में बात करेंगे कि कौन से सुपरस्टार्स यहाँ पर काफी ज्यादा फेवरेट है, टॉप फाइव सुपरस्टार। सो नंबर पांचवें से यहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो हमें नंबर पांचवें पे देखने को मिल रहा है the Brahma bull the Rock देखने को मिल रहा है, यानी कि नंबर फिफ्थ पे यहाँ पर जो फेवरेट सुपरस्टार है वो द रॉक है। एंड द रॉक के बाद हमें यहाँ पर मैट रिडल देखने को मिल रहा है। रिडल यहाँ पर चौथे नंबर पे काफी ज्यादा फेवरेट है। एंड नंबर थर्ड की बात करें तो यहाँ पर हमें बॉबी लैशली फेवरेट है Royal RUMBLE जीतने के लिए 2023 का।
एंड ऑल्सो इसके बाद हमें सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस देखने को मिल रहे हैं। तो सेथ रॉलिंस भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है Royal Rumble जीतने के लिए, जो कि नंबर टू पे ही है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। एंड नंबर वन की बात करें तो भाई आप सभी लोगों ने यहाँ पर गेस किया ही रहेगा, और ये सुपरस्टार और कोई नहीं, ये सुपरस्टार है the American Nightmare Cody Rhodes. तो यहाँ पर CODY RHODES काफ़ी ज़्यादा फेवरेट हैं, नंबर वन पे CODY RHODES अभी भी स्टिल बने हुए हैं, जो कि हमें काफ़ी दिनों से बैटिंग ऑड्स यही देखने को मिल रही है। जो CODY RHODES हैं वो नंबर वन स्पॉट पे बने हुए हैं, तो वही हमें Royal Rumble जीतते हुए दिखाई देंगे। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है, क्या हमें CODY RHODES सही में Royal Rumble जीतते हुए दिखाई देंगे? जो बैटिंग ऑड्स इतनी तगड़ी देखने को मिल रही है CODY RHODES के लिए, एंड CODY RHODES जीतेंगे तो किस टाइटल के लिए चैलेंज करेंगे? क्या हमें Roman Reigns उससे पहले टाइटल लॉस करते हुए दिखाई देंगे, या फिर रोमन वर्सेस कोडी देखने को मिलेगा, या फिर रोमन वर्सेस रॉक देखने को मिलेगा? बड़ा कंफ्यूजन है। लेकिन यहाँ पर Royal Rumble की अगर बैटिंग ऑड्स की बात करें तो यहाँ पर काफी ज्यादा फेवरेट है Royal Rumble के अंदर CODY RHODES की, वही हमें Royal Rumble जीतते हुए दिखाई देने वाले हैं। तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहेगा CODY RHODES हमें कैसे Royal Rumble जीतते हैं और किस सुपरस्टार को चैलेंज करते हैं किस चैंपियनशिप के लिए, ओ, ये ओवरऑल पूरा ही देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। सिनेरियो हमें यहाँ पर कैसा बनते हुए दिखाई देता है। सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है WWE के लाइव इवेंट की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें सितंबर टेन को WWE का लाइव इवेंट देखने को मिलने वाला था, जहां पर हमें पहले Roman Reigns भी एडवर्टाइज थे अगस्त के टाइम पे, बाद में उनको पुल आउट कर लिया जाता उस लाइव इवेंट से। एंड Roman Reigns के पुल आउट करने के बाद यहां पर हमें बहुत और सुपरस्टार जो कि एडवर्टाइज थे, ड्रू मैकेंटायर थे, दी ऊसोस थे, और भी बहुत सारे सुपरस्टार यहां पर एडवर्टाइज थे। सो ये सारी न्यूज जो कि मैंने पास में कवर भी कर रखी है, Roman Reigns को पुल आउट किया था इसको भी लेकर, एंड इस लाइव इवेंट के बारे में भी मैंने यहाँ पर बातें की थी। एंड ऑल्सो यहाँ पर अपडेट और भी देखने को मिली है कि सितंबर टेन का जो हमें लाइव इवेंट देखने को मिलने वाला था, यानी कि सैटरडे नाइट मेन इवेंट जो देखने को मिलने वाला था WWE का, उसको कैंसिल इसलिए किया गया, इसके पीछे का रीजन भी यहाँ पर डेव मेल्टजर की तरफ से देखने को मिलता है। सो एक WWE फैन यहाँ पर Twitter पे पूछते हुए दिखाई देता है डेव मेल्टजर से कि ये शो जो था हमें आज ओरेगन में देखने को मिलने वाला था, ये कैंसिल क्यों हुआ? तो इसके पीछे का यहाँ पर एक रीजन भी यहाँ पर डालते हुए दिखाई देता है, क्या लो टिकट सेलिंग की वजह से? तो इसके ऊपर डेव मेल्टजर का रिएक्शन ये था कि यस, उनका ये कहना था कि यस हाँ, हमें लो टिकट सेलिंग की वजह से जो यहाँ पर आज का शो देखने को मिलने वाला था WWE का ओरेगन के अंदर, यानी कि सितंबर टेन को जो हमें शो देखने को मिलने वाला था, लो टिकट सेलिंग की वजह से हमें ओरेगन का SHOW CANCELLED होते हुए दिखाई दिया, जो सैटरडे नाइट का मेन इवेंट हमें देखने को मिलने वाला था, जो WWE का लाइव इवेंट देखने को मिलता है। तो इसको लेकर यहाँ पे हमें कुछ बड़ी ये अपडेट देखने को मिल रही है। एंड I think मुझे लगता है कि WWE के और भी कोई रीजन होंगे जिसकी वजह से हमें यहाँ पर WWE show cancel करते हुए दिखाई दी है। लो टिकट सेलिंग यहाँ पर डेव मेल्टजर की तरफ से जो कि अपडेट है, उनका यही मानना है कि लो टिकट सेलिंग की वजह से ये जो हमें शो देखने को मिलने वाला था ये कैंसिल होते हुए दिखाई दे चुका है। सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है THE FIEND BRAY WYATT को लेकर। तो जीरो न्यूज़ की तरफ से हमें फाइनली एक बार फिर से THE FIEND BRAY WYATT को लेकर अपडेट देखने को मिल रहा है। और इस अपडेट के कवर करने से पहले मैं बता देता हूं भाइयों, ऑफ कोर्स यार ये एक अपडेट है, तो मैं यही कहना चाहूँगा, डर लग रहा है भाई बताते हुए इस अपडेट को, फिर भी मेरा काम आपको बताना है, इन्फॉर्म करना है, तो मैं आपको ये अपडेट पूरी अच्छी तरीके से बता दूंगा। अब आपके ऊपर है, इसके ऊपर विश्वास करना है या फिर नहीं करना है वो आप बता सकते हो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर। और आपका क्या कहना है पहले ये पूरा जो कि अपडेट ऑफकोर्स देख लेना। सो let's start करते हैं। तो यहाँ पर हमें जो THE FIEND BRAY WYATT को लेकर जीरो न्यूज़ की तरफ से अपडेट यहाँ पर ये देखने को मिल रही है। सो इस ट्वीट में जहाँ पे जीरो का ये कहना है कि इनको लास्ट नाइट जो कि एक सोर्सेज की तरफ से अपडेट देखने को मिला कि जब Bray Wyatt का रिटर्न हमें तब देखने को मिलेगा जब WWE चाहेगी। एंड ऑल्सो ये बिलीव ये है कि जो हमें Bray Wyatt का रिटर्न देखने को मिलेगा वो किसी भी रैंडम रॉ और स्मैकडाउन और किसी सेकेंडरी पीएलई यानी कि किसी सेकेंडरी पेपर व्यू के अंदर लाइक Extreme Rules ऐसे पेपर व्यू के अंदर हमें नहीं देखने को मिलेगा। Bray Wyatt का रिटर्न हमें किसी बड़े शो में देखने को मिलेगा। That means कि किसी बड़े शो, ये हो सकता है किसी बड़े पीएलई के अंदर देखने को मिले। बड़े पीएलई का नाम याद आते ही हमें यहाँ पर सर्वाइवर सीरीज और Royal Rumble जैसे पेपर व्यू याद आते हैं, तो यहाँ पर हमें इनका रिटर्न देखने को मिल सकता है। चांसेस ऐसे यहाँ पर इनकी तरफ से बताए जा रहे हैं जीरो की तरफ से। एंड ऑल्सो इनका ये भी कहना है कि जो ट्रिपल एच हैं वो सारे रिटर्न्स को काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रखने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रख रहे हैं और बिजनेस के अंदर बहुत कम ही लोगों का पता है कि मतलब हमें कब ये रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो ऐसा कुछ यहाँ पर जीरो का कहना है, यानी कि जो भी हमें रिटर्न्स देखने को मिलेंगे वो काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट यहाँ पर ट्रिपल एच रख रहे हैं। यानी कि अपडेट यही है कि हमें Bray Wyatt का तभी रिटर्न देखने को मिलेगा जब WWE चाहेगी, और ये जो हमें रिटर्न देखने को मिलेगा किसी भी रैंडम रॉ और स्मैकडाउन और किसी सेकेंडरी पीएलई के यानी कि पेपर व्यू के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। हमें Bray Wyatt का रिटर्न किसी बड़े ही पेपर व्यू के अंदर देखने को मिलेगा और Bray Wyatt का रिटर्न यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रखा जाने वाला है। तो ऐसी कुछ यहाँ पर हमें रिपोर्ट देखने को मिल रही है और ट्रिपल एच काफ़ी लोगों को यहाँ पर बता के भी नहीं रखे हैं। बिजनेस के अंदर जो एकदम पर्सनल बंदे हैं उन्हीं को ये सारी चीज़ें पता है। एंड ऑल्सो ऑफकोर्स भाई यहाँ पर अगर प्रेडिक्टेबल लगेगा जहाँ पर Bray Wyatt हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, वहाँ पर हमें रिटर्न ना होकर Bray Wyatt का हमें कहीं और रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो ऐसा कुछ होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। एंड यही रीज़न रहा होगा कि हमें क्लास एट द कैसल में Bray Wyatt का रिटर्न नहीं देखने को मिला। एंड WWE जो कि अपने किसी बड़े पेपर व्यू के अंदर यहाँ पर WWE जो कि रिटर्न करते हुए दिखाई देगी, करवाते हुए दिखाई देगी Bray Wyatt का। तो देखते हैं भाई कब तक हमें देखने को मिलता है। तो ये कुछ यहाँ पर that's it, ये अपडेट था जो कि जीरो की तरफ से। अब मैं आपको कहना चाहूँगा कि भाई आपको क्या लगता है, मतलब Bray Wyatt सही में हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, कब तक रिटर्न देखने को मिलेगा, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। वेल वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।